नमस्कार साथियों, स्वागत है आपके अपने चैनल Haryana Kaushal में। जी हाँ साथियों, आप साथ लगे एक और बहुत बड़ी इन्फॉर्मेशन लेके आए हाँ वह एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट को लेके और एक आईडी कार्ड को लेके, क्योंकि बहुत से साथियों जो इन विषय में कमेंट देखने मिले हैं। एक तो एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट का मिला है, क्योंकि साथियों अभी जो है ग्रुप डी वगैरह के जो है फॉर्म निकल चुके हैं, जिसको लेके साथी जो है अभी फ़िलहाल जो Haryana Kaushal रोजगार निगम में जॉब कर रहे हैं, तो वो साथी भी पूछ रहे हैं कि क्या हम अपना एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट डाउनलोड करवा सकते हैं या नहीं, और ये किस प्रकार का हुआ है। और एक आईडी कार्ड का भी दिखावांगे आपने वह किस प्रकार का हुआ है, कौन कौन साथी इसको निकलवा सका है और कहाँ से आप साथियों को ये मिलेगा। सारे सारे इन्फॉर्मेशन जो है इस वीडियो के अंदर रहने वाली साथियों, क्योंकि लाखों की संख्या में जो है साथी Haryana Kaushal रोजगार निगम के तहत जॉब कर रहे हैं, कोई पोर्ट किया गया है और कोई जो अलग अलग डिपार्टमेंट वाइज मैन पावर भेजने का काम कराया गया साथियों। तो आप साथियों ने दिखाई दें सारी इन्फॉर्मेशन। उससे पहले जे आप साथी अपने टेलीग्राम ग्रुप से भी जुड़ना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है साथियों, और हज़ारों की संख्या में जो साथी यहाँ पे जुड़े हुए हैं। अगर किसी साथी की कोई क्वेरी है तो भी यहाँ पे रख सकता है। और अगर आप साथियों को कोई भी वीडियो इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप साथी जैसे इस प्रकार से क्लिक करोगे तो आप साथी ने लिंक का ऑप्शन दे रखा है साथियों। पूरा आपको जो Haryana Kaushal रोजगार निगम से रिलेटेड लगभग सारी वीडियो मिल जाएंगी साथियों, शुरू से लेकर आखिर तक की। उनके अंदर आप साथियों ने सारे सारी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करवा रखी है। ईएसआईसी कार्ड हो, ईपीएफ किस प्रकार से जमा हुआ है, कितना निकलवाना है, सैलरी कितनी मिला है, किस प्रकार से मिला है, सब कुछ ऑल डिटेल पर फॉर्म किस प्रकार से फिलअप करना है, शॉर्ट लिस्ट क्या होता है, offer letter किस प्रकार से आवा है, जब भी कोई भी नई Vacancy निकले है तो उसकी भी डिटेल सारी सारी यहाँ पे डाली जावा है। तो इसलिए आप साथी इसको भी ज्वाइन कर सको हो। और फिर भी आपकी कोई पर्सनल क्वेरी है साथियों तो आप साथी जो है यहाँ पे आप मेरे को पर्सनल मैसेज भी कर सकते हो, ठीक है। ये वाला अपना ऑप्शन है, यहाँ पे जैसे आप टिक करोगे तो आपको जैसे हमारा मैसेज का लिंक आ जाएगा, तो उस पर आप मेरे को डायरेक्टली अपनी पर्सनल इन्फॉर्मेशन वगैरह जो है तो यहाँ पे भी भेज सकते हो, ठीक है। वैसे कोई ज़्यादा कोई साथी अगर किसी की कोई क्वेरी है तो अपने ग्रुप में ही पूछे, कोई पर्सनल डिटेल है तो आप मेरे को डायरेक्ट मैसेज कर सकते हो साथियों। तो सबसे पहले तो हम आईडी कार्ड की बात कर लेते हैं साथियों। बस जितनी भी Haryana Kaushal रोजगार निगम के तहत साथी लगे हुए हैं तो उनका ये जो आईडी कार्ड है ये कोई भी साथी निकलवा सकता है। सिर्फ आपको अपने डीडीओ के पास में जाना है, उनके पास में पूरी पूरी आपकी जो है डिटेल मिलेगी साथियों आईडी कार्ड की। इसको आप यूज कर सकते हो। इसके अंदर बाकायदा आपका नाम है, मेन पावर की आईडी है, आपका पीरियड कितना है, आपका जॉब रोल कितना है, इसके अंदर सारे के सारे डिटेल हुआ है। और इसके अंदर जो है इशूइंग अथॉरिटी के सिग्नेचर भी हुआ है साथियों, ठीक है।
आप इसको कार्ड को जो है यूज कर सकते हो और आपको आने वाले भविष्य में भी ये काम आओगा। तो इसलिए अगर आप साथियों ने ये कार्ड नहीं निकलवाया है तो अपना आईडी आईडी कार्ड जो है अपने डीडीओ के पास जाके उसको सिर्फ इतना बोलना है कि सर आपकी आईडी से हमारा आईडी कार्ड निकाल के दे दीजिए। तो आप सभी के सभी साथी जिसने भी आईडी कार्ड अब तक नहीं निकलवाया है और जितने भी साथी HKRN के अंदर हो चुके हैं तो उन सभी को अपना अपना आईडी कार्ड अपने घर पर ज़रूर से ज़रूर रखना साथियों। उसकी कॉपी आज ही निकलवा लीजिए और अपने घर पे रख लीजिए। ये आईडी कार्ड आपको आगे आने वाले टाइम में काम आने वाला है साथियों, ठीक है। तो दूसरी अपडेट आप साथियों ने दे दिया कि Haryana Kaushal रोजगार निगम का जो एक्सपीरियंस लेटर है वो किस प्रकार का हुआ है और इसको कौन-कौन निकलवा सका है। तो ये देख लीजिए साथियों, इस प्रकार का ये एक्सपीरियंस लेटर हुआ भाई। इसके अंदर पूरी पूरी आप साथियों की डिटेल दे रखी है। जितने भी साथी अभी फ़िलहाल जो Haryana Kaushal रोजगार निगम का पोर्टल के ऊपर अटैच हैं और फिलहाल जॉब कर रहे हैं तो वो साथी इस लेटर को नहीं निकलवा सकते साथियों। जिस साथी ने जॉब छोड़ दी Haryana Kaushal रोजगार निगम की, वो साथी अपने डीडीओ से संपर्क करे और डीडीओ को बोले कि आपकी आईडी के ऊपर सर एक्सप्रेस डाउनलोड लेटर का एक ऑप्शन दिया हुआ है, वहाँ से अपना हमारा जो है एक्सप्रेस लेटर डाउनलोड करके दे दीजिए, जिससे हम जो CET वगैरह के जो फॉर्म निकले हुए हैं उसके अंदर लगा सकें। अब बात आती है साथियों कि जो साथी नहीं निकलवा सकते वो किस प्रकार से अपना एक्सप्रेस सर्टिफिकेट लगाएं। तो साथियों इस प्रकार से आप ये देख लीजिए, अपना भाई टाइप कर लीजिए कंप्यूटर के अंदर और वहाँ पे आप जिस भी डीडीओ के अंडर में आप लगे हुए हो, जितने दिन आपको हो चुके हैं, तो उनसे आप सिग्नेचर मरवा के वहाँ पे अपलोड कर सकते हो साथियों। और साथ में आपका जो ये आईडी कार्ड है ये भी साथ में उसका एक्सपीरियंस का आप लगा सकते हो। आप साथियों का ये प्रूफ हो जाओगा कि आप साथी जो है इस डिपार्टमेंट के अंदर जो है जॉब कर रहे हो। इस प्रकार का एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट जो है आप साथी ने बनवा लेना है। और इसी प्रकार का एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट जो है CET के अंदर भी जारी कर रखा है, इसी प्रकार का है साथियों, ठीक है। उसके हिसाब से भी आप साथी जो हो उसको भी टाइप कर सकते हो, बस जिसने CET का फॉर्म भरना हो तो जो CET का जो अनेक्सर दे रखा है ना साथियों, उस अनेक्सर को टाइप करके भी आप उसको करवा के टाइप और उसके अंदर आपके डीडीओ वगैरह के जो है सिग्नेचर मरवा सको हो। और ये अथॉरिटी है साथियों यहाँ पे जो है वो आपके साइन मार के दे दिया, क्योंकि आप फिलहाल जॉब कर रहे हो, ठीक है। तो ये दो ऑप्शन है, वह जो साथी जॉब कर रहा है उसका तो ये निकलेगा नहीं, जिस साथी ने जॉब छोड़ दी है वो अपना आईडी का ये एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट निकलवा सकता है डीडीओ की आईडी से। और वो जो साथी जो फिलहाल जॉब कर रहे हैं वो ऐसी गलती ना करें, वो अपने पोर्टल से एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट को डाउनलोड ना करें, क्योंकि वो उसके अंदर रिलीविंग वगैरह की डेट वगैरह आ जाए है। कभी कोई आप गलती से उसमें कोई अपनी डेट वगैरह मेंशन कर दो और आपकी रिलीविंग चली जावे, ठीक है।
तो जिस साथी ने जॉब छोड़ दी है तो सिर्फ वही साथी जो है इनको डाउनलोड करवा पाओगा, ठीक है। लेकिन आईडी कार्ड आप साथी कोई भी निकलवा सको हो और अपना निकलवा के अपने पास में आपने रखना बहुत ही ज़रूरी है। आप निकलवा के रख लीजिए, आपको आने वाले टाइम में काम आने वाला है। तो यही कुछ इन्फॉर्मेशन आप साथियों के लिए लेके आए थे, क्योंकि बहुत से साथी जो इस विषय में कमेंट देखने मिले थे, तो इसलिए सोचा कि आप साथियों को प्रॉपर वीडियो के माध्यम से बताने का काम कराया जाए, जिससे आप साथियों को फ़ायदा हुआ है। आप साथी ने वीडियो देखी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय हरियाणा साथियों।